तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 3rd semester के हिंदी के most important question and answer के बारे में, और जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ लिखित होने वाली हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। उनको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन जो पिछले वर्षों में बार-बार पूछे जा रहे हैं वो क्वेश्चन इस बार भी आएंगे, तो आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। और ख़ास बात इस वीडियो की यह है कि आपको हम क्वेश्चन तो बताएंगे, उसका उत्तर भी बताएंगे और साथ-साथ में आपको पीडीएफ्स भी देने वाले हैं। लेकिन पीडीएफ्स को प्राप्त करने से पहले, क्योंकि कोई पीडीएफ में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, इस पीडीएफ से कौन-कौन से क्वेश्चन बार-बार पूछे गए हैं, इस बार आने की संभावना है, उनके बारे में जान लीजिए और थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे उसको भी समझ लीजिए। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये क्वेश्चन जो है, आप ये मत बोलिएगा कि ये सीरीज के हैं, क्वेश्चन बैंक के हैं, बुक के हैं, इंटरनेट के हैं। देखिए, अगर कोई क्वेश्चन जो परीक्षा में पूछे जाते हैं वो बुक से ही तो आते हैं, क्वेश्चन बैंक से ही तो आते हैं, सीरीज से ही तो आते हैं, इंटरनेट से ही तो आते हैं, कहाँ आसमान से तो गिरते नहीं। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं इस तरह के ना, तो बहुत ख़राब लगता है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन जो है सीरीज में, क्वेश्चन बैंक में, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, 200-300 क्वेश्चन है। क्या 200-300 क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे? कि क्या आपको मालूम है कि 200-300 क्वेश्चन में से आपकी परीक्षा में कौन आएंगे? हालांकि परीक्षा में तो मुश्किल से 10-12 क्वेश्चन 15 ही आते हैं। तो 200-300 में से पता है आपको कौन से क्वेश्चन आएंगे? नहीं पता ना? तो वो चीज़ मैं आपको बताने का कार्य कर रहा हूँ। तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखते रहिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न बताएंगे और काफ़ी हेल्पफुल है। मेन आपको फोकस करना है क्वेश्चन पे, नंबरिंग पे नहीं जाना है। ठीक है, जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वही बताएंगे हम आपको। पहला प्रश्न है आज के इस वीडियो का कि नई कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि जो कहानी होती है उसका उद्देश्य क्या है, उसके बारे में लिखिए। ठीक है, तो ध्यानपूर्वक सुनेंगे। आधुनिक कहानी का मूल उद्देश्य जो होता है, जीवन के विसंगतियों का मनोवैज्ञानिक धरातल पर एक गहन विवेचन, कुंठा, निराशा, हीनता तथा उद्देश्यहीनता को नया प्रकाश देना। ठीक, जब आप कोई स्टोरी या फिर कोई कहानी, कहानी सुनते हैं तो उसको कुछ ना कुछ आप लोगों को सीख मिलती है, साथ साथ में आपको कुछ इंस्पिरेशन मिलता है, प्रोत्साहन मिलता है, कुछ करने की आपके अंदर लालसा आती है, जागरूकता उठती है। ठीक है, और कुछ आपको उससे सीख मिलती है। ठीक है, तो कहानी का उद्देश्य यही होता है। हम मतलब कि इस तरह आप लिख सकते हैं, लेकिन अगर सिंपल भाषा में, अपनी भाषा में बोलें तो कहानी का उद्देश्य होता है कि अपने जीवन में कुछ परिवर्तन करना, ठीक है, या फिर कुछ चीज़ के बारे में सीखना, ठीक है, या फिर आपको किसी चीज़ के बारे में सीख मिलती है, ठीक है, और प्रेरणा मिलती है ताकि आप भी ऐसे क्षेत्र में अपना योगदान दे सकें जिससे आपको अपने आप, अपने आप में एक अलग सा फील आए कि हाँ, हमने कुछ किया है अपनी लाइफ में। ठीक है, तो ये होता है कहानी का उद्देश्य। ठीक है, जो स्टोरी होती, कहानी होती, यही सब है ये। ओके, कहानी कला के प्रमुख तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो कहानी कला के प्रमुख छः तत्व हैं जिसमें से आप लोगों की समझ प्रस्तुत भी है। पहला है कथावस्तु। ठीक है, किसी भी कहानी के छह तत्व मेन होते हैं, जिसमें से कथावस्तु होता है, चरित्र चित्रण होता है, किस चीज़ के बारे में बताया गया है, उसका चरित्र क्या है, उसका चित्रण क्या है।
ठीक है, कथोपकथन के बारे में आता है, देश कला, वातावरण, भाषा शैली, उद्देश्य, ठीक है। तो ये चीज़ें छः हर एक कहानी में इंक्लूड होती हैं, छः तत्व, ठीक है। तो ये छः तत्व हैं जिनको ध्यान रखना है, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न ये भी है, हमेशा तो नहीं रिपीट हुआ लेकिन ज़्यादातर परीक्षाओं में आया, तो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न जो कि बहुत महत्वपूर्ण है कि उपन्यास के बारे में बताइए। उपन्यास, कहानी, आत्मकथा, ये सब क्या हैं? ये सब ध्यान रखेंगे, ये सब विधाएँ हैं और इन विधाओं से संबंधित क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं और इस बार भी आएगा, नोट कर लीजिए। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, हंड्रेड परसेंट आएगा। उपन्यास शब्द का या फिर उपन्यास शब्द उप अर्थात समीप, न्यास अर्थात थाती से बना है। ध्यान से सुनेंगे, उप का मतलब हो गया समीप, ठीक है, जिसमें से उप अलग है और न्यास अलग है, तो उप का मतलब हो गया समीप और न्यास का मतलब हो गया थाती, ठीक है। तो उप शब्द का मतलब समीप होता है और न्यास शब्द का थाती है, और जिसका शाब्दिक अर्थ है मनुष्य के निकट रखी वस्तु, ठीक है। उपन्यास शब्द का अर्थ है कि मनुष्य के निकट या फिर उसके सामने या फिर नज़दीक रखी वस्तु, ठीक है, यही होता है उपन्यास का मतलब। साहित्य के संदर्भ में वह कृति जिसको या फिर वह रचना जिसको पढ़कर ऐसा लगे कि ये हमारी ही कहानी है, उपन्यास कहलाने योग्य है। मतलब कि अगर आपको कोई साहित्य या फिर कोई आप रचना, कोई कृति पढ़ रहे हैं और उससे आपको फील हो रहा है और आपको लग रहा है कि ये हमारी कहानी, जैसे कि हमारी ही कहानी फिर रिलेट खा रही है, हमारी खुद की स्टोरी है, तो उसको हम उपन्यास कहेंगे, फिर उपन्यास कहने योग्य है वो। ओके, अंग्रेजी में इसी को नोवेल बोला जाता है और नोवेल शब्द के लिए प्रयुक्त होता है ये, ठीक है। गुजराती में इसको नवल कथा बोला जाता है। उपन्यास को ध्यान से सुनेंगे, इंग्लिश में नोवेल और गुजराती में नवल कथा और मराठी में कदम्बरी और बंगला तथा हिंदी में उपन्यास इसे बोला जाता है, ठीक है। तो इस तरह इसका मतलब लिखेंगे, ठीक है, परिचय। ओके, और अगला प्रश्न है कि हिंदी साहित्य में उपन्यास सम्राट किसे कहा जाता है? मतलब कि हिंदी साहित्य में उपन्यास का जो फादर है या फिर आप लोग कह सकते हैं पिता उपन्यास की, शुरुआत किसने की उपन्यास की, उस प्रमुख लेखक या कवि का नाम क्या है? तो वहाँ पर आप उत्तर लिखेंगे मुंशी प्रेमचंद्र जी उपन्यास के सम्राट हैं। ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। हालांकि क्वेश्चन बहुत सारे हैं, ठीक है, हिंदी में 3rd semester में हिंदी गद्य में, लेकिन आपकी परीक्षा में कौन-कौन से आएंगे, कौन-कौन से महत्वपूर्ण हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। सारे क्वेश्चन नहीं बता रहा हूँ क्योंकि सारे तो आएंगे नहीं, जो महत्वपूर्ण है, जो पिछले वर्षों में लगातार लगातार कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं वो बताएंगे, प्लस जो महत्वपूर्ण है ज़्यादा आने की उम्मीद वो बता रहे हैं, ठीक है। बस इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। अब आप अभी आपने कहानी के बारे में जाना और कहानी के तत्व जाना, अब उपन्यास जाना और उपन्यास के अब तत्व जानिए, ठीक है। तो उपन्यास के कितने तत्व हैं उनका नाम लिखना है। तो उपन्यास के दो तत्व हैं, पहला है, देखिए पहले तो आप लिखेंगे छः तत्व हैं या फिर छः तत्व उपन्यासकारों या फिर लेखकों ने स्वीकार किया, जिसमें पहला है कथा वस्तु, दूसरा है पात्र योजना, तीसरा है संवाद, चौथा है देश काल एवं वातावरण, चौथा है भाषा शैली और छठवां है उद्देश्य। तो ये प्रमुख तत्व हैं उपन्यास के, ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अब आ जाएंगे नाटक। नाटक भी एक विधा ही है और नाटक के बारे में जानते हैं। तो नाटक शब्द की जो उत्पत्ति है वो नट धातु से मानी जाती है। किस धातु से मानी जाती है? नट धातु, जो कि संस्कृत का है, ठीक है, जिसका अर्थ है अभिनय, मतलब कि सजना संवरना, अभिनय करना, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं। भरत मुनि एक प्रमुख विद्वान हैं। भरत मुनि के एक सूत्र के अनुसार नाटक में लोक जीवन की वृत्तियों का अनुकरण किया जाता है। भरत मुनि ने नाटक में ऋग्वेद से पाठ, सामवेद गान, यजुर्वेद अभिनय एवं अथर्ववेद से रस को लिया गया माना है। यानी कि इन्होंने कहा कि भरत मुनि ने कहा है कि नाटक में ऋग्वेद से पाठ लिया गया है, सामवेद से गान लिया गया है, यजुर्वेद से अभिनय लिया गया है एवं अथर्ववेद से रस लिया गया है। ये कहते हैं भरत मुनि, जो कि एक प्रमुख विद्वान है। भारतीय नाट्य शास्त्र में नाटकों का पंचम वेद की संज्ञा दी गई है। ध्यान रखेंगे, ये भी पॉइंट महत्वपूर्ण है कि भारतीय नाट्य शास्त्र यानी कि ना-, ना-, नाटक के जो साहित्य है उसमें नाटक को पंचम यानी कि पांच वेदों की संज्ञा दी गई है। नाटक को प्रभावित करते हुए एक प्रमुख कवि हैं, लेखक हैं, जिनका नाम है बाबू गुलाब राय। इन्होंने कहा कि नाटक में जीवन की अनुकृति को शब्दगत संकेतों में संकुचित करके उसका सजीव पात्रों द्वारा एक चलते फिरते सप्र-, सप्राण रूप में अंकित किया जाता है। नाटक जीवन में सांकेतिक अनुकृति नहीं है, वरना सजीव प्रतिलिपि है। नाटक में फैले हुए जीवन व्यापार को ऐसी व्यवस्था के साथ रखते हैं कि अधिक से अधिक भाव उत्पन्न हो सके। वस्तुतः नाटक अत्यंत ही प्राचीन विधा है और कई ईसा पूर्व ती-, ठीक है, ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में आचार्य भरत मुनि ने इस विधा को आधार बान-, बनाकर नाट्य शास्त्र लिखा है। नाट्यशास्त्र एक प्रमुख रचना है, ध्यान रखेंगे। और नाट्यशास्त्र में बहुत चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन किया गया है जो कि आपको आगे देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसके रचनाकार नाट्यशास्त्र के हैं आचार्य भरत मुनि, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। नाटक के बहुत सारे उदाहरण हैं जो आप लोग देखते होंगे। नौटंकी तो नाम सुना होगा, रामलीला जो होते हैं, ठीक है, नौटंकी है, रामलीला है, शिवलीला है, या फिर जो मूवी खुद देखते हैं आप लोग, सीरियल देखते हैं, ये सब क्या है, इसमें नाटक ही तो किया जाता है, ठीक है। इसमें बहुत सारे अलग-अलग लोग होते हैं, ठीक है, यानी कि जिनको पात्र बोला जाता है, और हर एक लोगों का अलग-अलग रोल होता है, ठीक है। और जो रोल होता है उसको उस हिसाब से वो प्रस्तुत करते हैं, अलग-अलग अभिनय करते हैं, अलग-अलग श्रृंगार करते हैं, अलग-अलग कपड़े पहनते हैं। तो वो सब क्या है, वो नाटक ही तो है भाई। मूवी में और सीरियल में क्या दिखाते हैं कि वो इंसान मर गया, लेकिन वो तो बाद में पता चलता है कि आप देखें दस पंद्रह दिन बाद कि वो तो जिंदा है। तो सब नाटक है, ठीक है, ये सब नाटक ही। तो नाटक में यही सब होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। मोटी माटा आप बना के भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, महत्वपूर्ण प्रश्न है, बस ध्यान रखेंगे।
अब अगला प्रश्न है कि हिंदी आलोचना का उद्भव। आलोचना भी एक प्रमुख हिंदी गद्य की विधा है, ठीक है, जैसे कि नाटक और कहानी और आपका ऊपर जो उपन्यास बताया उसी तरह आलोचना भी एक विधा है, ठीक है। इसके बारे में जानते हैं आलोचना का। हालांकि ये क्वेश्चन आलोचना वाला आता है लेकिन कभी कभार आता है, लेकिन जो नाटक उपन्यास कहानी बताया ये गारंटी वाले क्वेश्चन है, ठीक है। आलोचना का उद्भव आप लिखेंगे, आलोचना का व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ है सम्यक निरीक्षण। मानव के अनेक अन्य वृत्तियों अथवा संवेदनाओं की भांति आलोचना की प्रवृत्ति भी चिरकाल से प्रसिद्ध है, किंतु जीवन के व्यवहार क्षेत्र की तुलना में साहित्य में, साहित्य क्षेत्र में इसका प्रवेश पर्याप्त विलंब से हुआ। मतलब कि अन्य जो विधाएं हैं उनके तुलना में हिंदी साहित्य के क्षेत्र में ये बहुत ही लेट में या फिर विलंब से आया है, ठीक है। इसका कारण स्पष्ट है कि पहले सर्जनात्मक साहित्य अस्तित्व में आता था, उसके बाद आलोचना की प्रेरणा, मतलब कि जिसको इंग्लिश में इंस्पिरेशन बोलते हैं, अथवा आवश्यकता का अनुभव किया जाता है। हिंदी में आलोचना शब्द अंग्रेजी के क्रिटिज्म के पर्याय के रूप में प्रयुक्त है, जिसका तात्पर्य यानी मतलब है निर्णय करना या फिर मूल्यांकन करना। किसी चीज़ का निर्णय लेना या फिर उस चीज़ का मूल्यांकन करना, ये मतलब होता आलोचना का। इस पॉइंट को नोट करिए। जब हम किसी व्यक्ति, वस्तु या कृति को सम्यक व्याख्या कर रहे होते हैं तो यह उसकी आलोचना ही है। मतलब कि कोई व्यक्ति है या फिर कोई वस्तु है, ठीक है, या फिर कोई रचना है, तो उसकी अगर हम सम्यक व्याख्या कर रहे होते हैं तो भाई कोई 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 चीज़ उसमें से हम देखते हैं कि भाई इसमें क्या निर्णय लेने योग्य है या फिर इसमें क्या क्वालिटी है, क्या अलग है, क्या आपको उससे सीख मिल रही है, मूल्यांकन हो रहा है, कुछ आपको सीख मिल रही है, तो ये सब क्या है, ये सब आलोचना है, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे आलोचना का, ठीक है। हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कदार आ जाता तो ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न है कि निबंध के बारे में बताइए। निबंध भी एक हिंदी गद्य की ही विधा है, इससे भी संबंधित प्रश्न आएंगे, नोट करिए, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। निबंध जिसको अगर संधि विच्छेद किया जाए तो नी प्लस बंध है, ठीक है। और निबंध जो है नी प्लस बंध से बना है, जिसका अर्थ होता है बांधना या अच्छी तरह से बंधा हुआ। निबंध का मतलब होता है बांधना या फिर अच्छी तरह से बंधा हुआ, ठीक है। अर्थात वह गद्य रचना जिसमें साफ सुथरी सरल विषयानुकूल भाषा में भावों, विचारों और क्रमबद्ध रूप से सुगुम्फित किया गया, ठीक है, गया हो, उसको हम निबंध कहेंगे। और यह गद्य की एक प्रमुख विधा है, ध्यान रखेंगे। निबंध जो है वो हिंदी गद्य की एक प्रमुख विधा है और निबंध जो सब फिर से सुन लीजिए, निब इसे ऐसे लिखेंगे जैसे क्वेश्चन आ गया निबंध के बारे में तो ऐसे लिखेंगे कि निबंध जो है नी प्लस बंध, ऐसे लिखेंगे, नी प्लस बंध शब्द से बना जिसका अर्थ होता है बांधना या फिर बंधा हुआ, अर्थात वह रचना जिसमें साफ सुथरी मतलब कि जो चीज़ें हों वो क्लियर कट हों, ठीक है, मतलब कि साफ सुथरी लिखी हो, जैसे कि विषयानुकूल यानी कि विषय के अनुसार, मतलब कि उसमें जो सीरियल दिया जाता है कि कौन सा लेसन कौन से पेज पे है, ठीक है, वो होनी चाहिए। और उस जो भाई रचना है या फिर जो भी निबंध है उसमें भाव आ रहा हो, कोई विचार निकल रहा हो, कोई उसका अर्थ निकल रहा हो, मतलब लिखा रहा हो, वो भी क्रमबद्ध रूप में, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। मतलब कि जैसे कि आप जाएंगे कहीं पर तो पहले, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में आ, क्या बता दें आपको हम, आ, कौन सा उदाहरण दे दें आपको, बहुत सिंपल सा, मान लीजिए कि कोई चीज़ दस किलोमीटर है, ठीक है, आपके घर से कोई भी शहर है या फिर चौराहा दस किलोमीटर है, तो आप चलेंगे तो सबसे पहले आपको पहला किलोमीटर जो लिखा होता है ना कि रोड के साइड एक किलोमीटर बचा या दो किलोमीटर बचा, तो पहला एक किलोमीटर चलेंगे तो फिर आपको दूसरा दिखेगा, जब दूसरे से बढ़ेंगे तो आपको तीसरा दिखेगा, इसी तरह आप बढ़ते जाएंगे तो आपका दसवां दिखेगा, ना कि एक के बाद आपको डायरेक्ट दसवां मिल जाएगा, ठीक है। उसी तरह ये भी यहाँ पर क्रमबद्ध रूप में है, स्टेप बाय स्टेप है, ठीक है, क्रम वाइज है। तो इस तरह सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे यह गद्य की एक प्रमुख विधा है, यह निबंध शब्द के निकटतम पर्यायवाची शब्द लेख, संदर्भ, रचना, प्रस्ताव, आर्टिकल, कंपोजिशन, एसे और आलेख आदि हैं। इसके क्या है, पर्यायवाची शब्द हैं, जिसको हम लोग निबंध कहते हैं या फिर रचना, संदर्भ और आर्टिकल भी कहा जा सकता है। प्राचीन संस्कृत परंपरा में तार्किक व्याख्या, टीका, भाष्य, समीक्षा, सूत्र आदि से उपज कर निबंध साहित्य का विकसित होना स्वीकार किया गया है। कहाँ से हुआ है? संस्कृत परंपरा के तार-, तार्किक व्याख्या, टीका, भाष्य, समीक्षा, सूत्र आदि से इसकी शुरुआत मानी जाती है, ठीक है, और इसका विकास माना जाता है और विकसित हुआ। लेकिन हिंदी में निबंध संस्कृत की प्राचीन परंपरा से नहीं बल्कि पाश्चात्य साहित्य की प्रेरणा से आया है, ठीक है। मतलब कि अलग-अलग लोगों के अनुसार अलग-अलग अपने मत हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि ये जो है इसका जो विकसित स्वीकार किया गया है वो भाष्य, समीक्षा, सूत्र आदि से इसकी शुरुआत हुई है, और कुछ लोग मानते हैं कि साहित्य की प्रेरणा से आया है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे निबंध के बारे में। अब निबंध के कुछ अंग हैं उनके बारे में जान लीजिए। निबंध के चार प्रमुख अंग हैं, जैसे क्वेश्चन आ गया कि निबंध के अंग कितने हैं, फिर निबंध के अंग बताइए, तो आप लिखेंगे निबंध के चार अंग निश्चित किए गए हैं, जिसमें से पहला शीर्षक। जब आप कोई निबंध लिखते हैं तो अगर आप डायरेक्ट ऐसे लिखते चले जाएंगे बिना कोई हेडिंग डाले कुछ ऐसे, तो वहाँ पर एग्जामिनर को लगेगा कि ये स्टूडेंट को अभी जानकारी नहीं है ज़्यादा निबंध कैसे लिखा जाता है। तो वहाँ पर जो जिसको जानकारी रहती है या फिर आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो आपको जानकारी हो जाएगी तो आप ऐसे लिखेंगे, पहले निबंध कोई लिखेंगे तो उसका शीर्षक लिखेंगे, ठीक है। तो निबंध शीर्षक में क्या लिखा जाता है ध्यान से सुन लीजिए। निबंध का शीर्षक आकर्षण होना चाहिए, मतलब कि जो चीज़ उसमें मेन अट्रैक्टिव होनी चाहिए वो शीर्षक में लिखा जाता है, जिससे पाठकों में उसे पढ़ने के प्रति उत्सुकता उत्पन्न हो सके, मतलब उसको इंटरेस्ट आ सके, मतलब इंटरेस्ट आए, उसको अच्छा लगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको शीर्षक में लिखनी चाहिए। फिर प्रस्तावना, इसे भूमिका भी कहा जाता है। प्रस्तावना की इसका मेन रोल क्या है उस निबंध में, जो भी मेन पात्र है, ठीक है। या रोचक, सीमित और विषय वस्तु को स्पष्ट करने वाली होनी चाहिए, मतलब कि कुछ अलग होनी चाहिए, फैक्ट वाली होनी चाहिए, कुछ मतलब अच्छी होनी चाहिए, तभी आप उस चीज़ को स्पष्ट कर पाएंगे या फिर उस चीज़ की भूमिका जो होगी वो दिखेगी कि हाँ ये इसका रोल मुख्य है इसमें। तो वही चीज़ बताई जा रही है कि इसे भूमिका भी कहा जाता है प्रस्तावना का, प्रस्तावना को, ठीक है। या रोच-, रोचक, सीमित और विषय वस्तु को स्पष्ट करनी होनी चाहिए, मतलब कोई चीज़ है तो उसको क्लियर कट होनी चाहिए कि हाँ इसके बारे में ये चीज़ बताया जा रहा है। उसके बाद विस्तार, ये विचारों का विकास दिखाता है कि इसमें मतलब कि निबंध है, इसमें किस चीज़ का विचार किया गया, किस चीज़ के बारे में बताया गया, और निबंधकार का दृष्टिकोण प्रकट करता है कि जो निबंधकार जिसने रचना लिखा वो किस नज़रिए से क्या देखते हुए उस चीज़ को प्रस्तुत किया है जो निबंध में है, ठीक है। तो वो चीज़ दिखनी चाहिए। तो ये होते हैं निबंध के अंग, और ये चारों निबंध याद रखना, शीर्षक, प्रस्तावना, ठीक है, और विस्तार, और आपका लास्ट में आ जाएगा उपसंहार। उपसंहार में यही होता है कि इसमें लेखक निबंध का निष्कर्ष बताता है कि जो आपने पूरा का पूरा निबंध पढ़ा है या फिर आपने पूरा निबंध जो लिखा है इसमें का मेन सार क्या है, इसका मतलब आ, मतलब कि थोड़े शब्दों में क्या है, इसका निष्कर्ष क्या निकला है, ठीक है, ओके। जैसे कि आप मान लीजिए कि कहीं पर घूमने गए, जैसे कि अभी रिसेंटली हम नैनीताल गए थे, हालांकि हो गए एक महीने डेढ़ महीने, तो नैनीताल घूमे तो हमने बहुत जगह, मतलब कि वहाँ पर बहुत चीज़ें देखी, बहुत घूमने, लेकिन उसके बाद हम घर वापस आए तो हमको वहाँ पे क्या निष्कर्ष निकला, क्या हमारा आ, मतलब निकला है, फिर हमें वहाँ पे क्या फ़ायदा मिला, हमारा मेन, मेन सार क्या निकला, निष्कर्ष क्या निकला, ठीक है। तो वो चीज़ हम बताएं तो वो हो गया एक निष्कर्ष, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। अगला प्रश्न है, देख लीजिए कि निबंध का जन्मदाता किसे माना जाता। तो निबंध के जो जन्मदाता हैं या जिन्होंने शुरुआत की वो रोम के एक प्रसिद्ध लेखक हैं जिनका नाम है सीसेरो और सेनेका को निबंध का फादर कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतने ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपको बताएंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए यहीं पर हम एंड करेंगे। बाकी जल्द ही और भी क्वेश्चन हम शुरू करेंगे, लेकिन अभी एग्जाम को टाइम है इसलिए सोच रहे हैं कि थोड़ी थोड़ी एग्जाम की तैयारी कराएं ताकि आप वीडियो को पूरा भी देख लें और एग्जाम की तैयारी भी कर सकें। तो मैं आपसे एक बार फिर बोलूँगा कि इस वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखिए, तभी आपको हर एक क्वेश्चन का उत्तर अच्छे समझ में आ जाएगा। बाकी पूरी पूरी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हर सब्जेक्ट की तैयारी आपको इस चैनल पे कराई जाएगी। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।